Welcome to our channel engineer choice tutor. आज के लेक्चर में हम देखेंगे check whether the system is linear और नॉट. ओके, इस पे क्वेश्चन। इसका प्रीवियस लेक्चर में भी हमने देखा, बट वहाँ पे डायग्रामेटिकल अप्रोच मैंने किया, यहाँ पे फुल्ली थ्योरेटिकल अप्रोच, ये दूसरा अप्रोच है। ओके, तो इस तरीके से भी बना सकते हैं और पहले तरीके से भी बना सकते हैं, आपको जो तरीका आसान लगे। ओके, डायग्रामेटिकल तरीका आसान होता है समझने के लिए, बट वो एक बार समझ गए तो ये तरीका सही रहता है दूसरा वाला। तो ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। गिवन क्या है हमें? हमें गिवन है कि y of n equal to two into x of n plus four है। ओके, ये System का क्या है? इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप गिवन है। हमें बताना है कि System लीनियर है या नहीं है। ओके, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कोई System होता है, जैसे y of n, wait, कोई System है, उसका रिस्पॉन्स क्या होता है उस System का? उस रिस्पॉन्स, उस System का रिस्पॉन्स जो होता है वो क्या होता है? इनपुट का ट्रांसफॉर्म होता है। ये बात हमें मालूम है। ओके, एक जो जनरलाइज System होता है, एक जनरल System है, discrete time system, वहां पे क्या होता है, y of n is equal to transform of x of n होता है। ये चीज हमें मालूम है। ओके, ये transform of x of n होता है और यहाँ पे आउटपुट क्या मिला मुझे, y ऑफ एन यहाँ से क्या है, two into x of n plus four. तो transform of x of n क्या हो गया यहाँ पे, two into x of n plus four के बराबर। समझ में आ रहा है कैसे? देखिए y ऑफ एन बराबर दिस, y ऑफ एन इसके बराबर है और y ऑफ एन इसके भी बराबर है, इसीलिए ये इसके बराबर हो गया। इट इज क्लियर? इतना क्लियर है? तो यहां से क्या मिला हमको कि transform of x of n बराबर क्या आ गया, two into x of n plus four आ गया। ये बात याद रखिए। अब इनपुट जैसा पहले भी हम लोग करते थे, for an input x one के लिए चेक कर लेते हैं। For an input, for an input x one of n, x one of n जब हम लोग इनपुट अप्लाई करेंगे System में तो आउटपुट क्या आएगा, वाई वन ऑफ एन आएगा। वाई वन ऑफ एन आएगा, वाई वन ऑफ एन क्या होगा, ट्रांसफॉर्म ऑफ क्या होगा, एक्स वन ऑफ एन होगा। ओके, तो transform of x one of n क्या हो जाएगा, अगर transform of x of n two into x n plus four है तो transform of x one of n क्या हो जाएगा, two into x one of n plus four हो जाएगा। देखा कितना आसान है। उसी तरीके से for an input x two of n check कर लीजिए। देखिए for an input, for an input x two of n check कर लीजिए, एक्स टू ऑफ एन क्या हो जाएगा, ये simple x two of n के कॉरेस्पॉन्डिंग आउटपुट क्या हो जाएगा, y two of n. Y two of n क्या हो जाएगा, trans, transform of x two of n हो जाएगा। ओके, तो transform of x two of n क्या हो जाएगा? Two into x two of n plus four हो जाएगा। ओके, इतना क्लियर है? तो ये एक आउटपुट निकला, ये एक आउटपुट निकला, तो इन दोनों आउटपुट का वेटेड सम क्या हो जाएगा, चेक कर लीजिए उसको। The weighted, the weighted, the weighted sum of outputs, the weighted sum of outputs is, the weighted sum of outputs is क्या हो जाएगा, मान लीजिए a into y one of n plus b into y two of n, यही क्या है, वेटेड सम ऑफ आउटपुट्स है ना। ये क्या हो जाएगा, अब ए को ए रखिए, वाई वन ऑफ एन के जगह क्या रखना है आपको, two into x one of n plus four रखना है, ओके, प्लस आया b into y two of n के जगह क्या रखना है, two into x two of n plus four रखना है। इट इज क्लियर, इतना क्लियर है? तो यहाँ से आपका क्या आ गया, निकाल लीजिए, यहाँ से आ जाएगा, इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, टू कॉमन लेके a into x one of n plus b into x two of n plus four common लेके ए प्लस बी, ये आ गया अपना। इसको क्या दे देते हैं, इक्वेशन नंबर वन नाम दे देते हैं। इट इज क्लियर? ये चीज आ गई क्या, ये आ गई इसके बराबर। अब आपको क्या करना है, अब आपको निकालना है the output, the output due to, due to weighted, weighted sum of inputs, weighted sum of inputs, okay. तो ये क्या हो जाएगा, देखिए हम लोग यही अप्रोच करते हैं ना, एक बार एक्स वन इनपुट देते हैं, एक बार एक्स टू इनपुट देते हैं, दोनों का जो आउटपुट आता है उसको ऐड करके देखते हैं कि ओवरऑल आउटपुट क्या आ गया। और दूसरे केस में क्या करते हैं, उन दोनों इनपुट्स का कॉम्बिनेशन पास करते हैं सीधा as a input to the system, उसके बाद आउटपुट क्या आ गया वो निकाल लेते हैं। यही अप्रोच फॉलो करते हैं ना, तो वही कर रहा हूं अब मैं। The output due to the weighted sum of inputs, जब हम, जब हम सम ऑफ इनपुट्स को अप्लाई कर रहे हैं कहां पे, किसी System में, तो क्या होगा, the output due to the weighted sum of inputs is, मान लीजिए वाई थ्री ऑफ एन है, वाई थ्री ऑफ एन है response, okay, for the response of the system when the sum of inputs, weighted sum of inputs are applied, उस केस में रिस्पॉन्स क्या है, वाई थ्री ऑफ एन है अपना, ये मान लीजिए। तो वाई थ्री ऑफ एन क्या हो जाएगा, ट्रांसफॉर्म ऑफ, ट्रांसफॉर्म ऑफ क्या हो जाएगा बताओ, A one into x one of n plus A two into x two of n, A two नहीं, यहाँ पे हम लोग बी टर्म यूज कर रहे हैं, B term, so B, B into x two of n हो जाएगा। इट इज क्लियर, इतना क्लियर है आपको?
तो वाई थ्री एन फिर से लिख देता हूँ मैं, देखो कंफ्यूज नहीं होना है। वाई थ्री ऑफ एन क्या हो जाएगा, transform, transform of A one into X one of N plus B, A one भी नहीं है, A, A into X one of N plus B into X two of N. Okay, clear है? ए वन नहीं है क्योंकि क्या हम लोग ले रहे हैं ए एंड बी यूज कर रहे हैं, तो ए एंड बी यूज कीजिए। A one and A to भी यूज कर सकते हैं, वो क्या है, वो तो आर्बिट्री कांस्टेंट है, कुछ भी नाम दे दीजिए, आप पे डिपेंड कर रहा है। ओके, बट जो ऊपर यूज किया वही यहाँ पे यूज कीजिए, ताकि मैच करना है ना, लास्ट में आपको इक्वेट करना है, इक्वल है कि नहीं चेक करना है। ओके, तो यहाँ से क्या आया, Y three of N equal to transform of A into X one of N plus B into X two of N आ गया। ओके, तो ये किसकी जगह है, ये बराबर क्या हो जाएगा, ओके, ये बराबर हो जाएगा अपना two into A X one of N plus B X two of N, okay, plus four. क्यों ऐसा क्यों हुआ, कुछ समझ में आया ऐसा क्यों हुआ? देखिए मैं बताता हूं आपको, जनरल इक्वेशन ही देख लीजिए ना। Transform of X of N बराबर क्या है, two into X of N plus four है ना, ये जनरल इक्वेशन, इसी से कंपेयर करना है। उसी हिसाब से ट्रांसफॉर्म ऑफ दिस, ये पोजीशन जो है, ये पोजीशन जनरल इक्वेशन में कहाँ पे है, एक्स ऑफ एन की जगह ये सारा चीज है ना, तो जहां पे भी एक्स ऑफ एन है वहां पे ये सारी चीजें रख देनी है, ये सारी चीजें रख देनी है। ओके, ये सारी चीजें कहाँ रख देनी है, जहां पे भी एक्स ऑफ एन है। तो यहाँ पे एक्स ऑफ एन यहाँ पे है, तो मैंने रख दिया two into X of N की जगह ये प्लस फोर, सिंपल। ओके, समझ में आ रहा? तो ये क्या आ गया अपना वाई थ्री ऑफ एन आ गया। अब चेक कर लीजिए, क्या चेक करने का जरूरत है अब, इसका नाम क्या दे दिया मैंने, इक्वेशन नंबर टू, ये अपना आ गया इक्वेशन नंबर टू। क्या इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर वन बराबर आ रहा है? कहने का मतलब कंडीशन तो यही होता है ना, वाई थ्री ऑफ एन क्या बराबर आ रहा है A into Y one of N plus B into Y two of N के, क्या ये बराबर आ रहा है? तो नहीं आ रहा है बराबर। ये देखिए ये अलग ही है, ये अलग ही है, यहाँ four into A plus B है, यहाँ पे सिर्फ फोर है। पहला टर्म तो सेम है लेकिन दूसरा अलग है। तो ओवरऑल क्या हो गया, ये दोनों इक्वल नहीं हो रहे हैं, ये दोनों इक्वल नहीं हो रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हो गया कि अपना जो System है वो क्या है, Non-Linear System है। System है अपना वो क्या है, Non-Linear System है। I hope आपको पूरी बातें क्लियर हुई हो। Non-Linear System है, it is clear. So theoretical approach क्या ये था, दूसरा अप्रोच ये था। ओके, इसमें कोई हमने डायग्राम वगैरह कुछ नहीं बनाया। तो यहाँ पे एट द एंड क्या आउटपुट मिला, the weighted sum of outputs is not equal to the output due to weighted sum of inputs. Okay, the weighted sum of outputs is not equal to, is not equal to the Is not equal to the output, okay, due to the weighted sum of inputs, okay. Y3 of n क्या है? आउटपुट है ना, due to the weighted sum of inputs. तो क्या मिला यहाँ पे? The weighted sum of outputs is not equal to the output due to weighted sum of inputs. The superposition principle is not satisfied in this case, therefore the system is non-linear system. Non-linear system. ये दोनों अगर इक्वल हो जाता तो सुपरपोजिशन प्रिंसिपल सेटिस्फाई हो जाता और ये System क्या हो जाता है, लीनियर हो जाता। बट यहाँ पे सेटिस्फाई नहीं हुआ, इसीलिए ये क्या linear system नहीं है। It is clear? सो ये सेकेंड अप्रोच था। आई होप आपको ये समझ में आया हो। इसके बाद एक और एग्जांपल देखेंगे, उसमें हम डायग्रामेटिकल अप्रोच फिर से देख लेंगे अगर किसी को क्लियर ना हो तो। So thanks for watching this video. Please like the video and share the video and subscribe our YouTube channel.